आज के सेशन में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि ट्रैकमैन का Pointsman के साथ mutual transfer हो सकता है या नहीं हो सकता है। इस पर हम लोग आज चर्चा करने वाले। अगर हो सकता है तो इसके लिए क्या-क्या शर्तें हैं जिसको पास करना जरूरी है। तो लेवल वन पोस्ट पे किसी में भी किसी से भी mutual transfer हो सकता है। तो ग्रुप डी 2019 में भर्ती आई थी, उसमें लेवल वन पोस्ट के सत्रह तरह के पोस्ट थे। तो इन सत्रहों पोस्ट में आप किसी से भी mutual transfer करा सकते हैं। हम लोग आज उदाहरण लेकर के चलेंगे सिर्फ ट्रैकमैन से Pointsman, बाकी आप लोग अन्य पोस्टों के लिए भी समझ लीजिएगा कि यही नियम और शर्त होंगे। बहुत कम ही लोग मिलते हैं जो Pointsman रहकर ट्रैकमैन में जाए। ऐसी कंडीशन कब पैदा होती है कि एक Pointsman है और वह ट्रैकमैन में जाए। एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, उनकी अपनी अपनी सुविधाएं थी, जिस वजह से ट्रैकमैन से Pointsman के साथ mutual transfer कराए थे। तो उनकी अलग-अलग अपनी समस्याएं थी, इस वजह से उन्होंने mutual transfer कराया था। एक Pointsman क्यों कराना चाहेगा ट्रैकमैन से म्यूचुअल? हो सकता है कि वो काफी दूर हो, साउथ इंडिया में हो और अपने घर के पास में जाना चाहता हो। इस कंडीशन में वह ढूंढेगा कि मुझे किसी भी पोस्ट का कर्मचारी मिल जाए जिससे मैं mutual transfer करा करके मैं घर के पास चले जाऊं। आपका समय मैं ज़्यादा नहीं घिसते हुए मैं इनकी शर्तें के बारे में बताता हूं। एक एग्जाम्पल के लिए ही लेकर चले हैं कि अगर ट्रैकमैन से आपको Pointsman में म्यूचुअल कराना हो तो क्या शर्तें होनी चाहिए। तो एक ही शर्त है जिसको पास करना आपको जरूरी है। शर्त क्या है कि अगर आप ट्रैकमैन पोस्ट पे सेलेक्ट हुए हैं तो आपके लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड निर्धारित था वह बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड निर्धारित था। और जब कोई Pointsman पद पर नियुक्त होता है तो उसके लिए ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड निर्धारित होता है। यदि आप ए टू मेडिकल स्टैंडर्ड उसको यदि आपने पास कर लिया है तो आप Pointsman से म्यूचुअल करा सकते हैं। यहाँ पर यदि आपका मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू है तो यहाँ आप Pointsman से म्यूचुअल करा सकते हैं, क्योंकि Pointsman के लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड है मिनिमम ए टू है और इसको पास करना जरूरी है। इसके अलावा और क्या शर्त है? इसके अलावा और कोई ज़्यादा शर्तें नहीं हैं लेवल वन पोस्ट के लिए। यदि आप ट्रैकमैन से Pointsman में जाइएगा तो Pointsman में आप लोग को ट्रेनिंग करना पड़ेगा। वहां पर ट्रेनिंग करने के बाद ही आपको Pointsman का कार्य सौंपा जाएगा। तो यहाँ पर ट्रैकमैन का भी ट्रेनिंग कराया जाएगा, क्योंकि दोनों जो पोस्ट है वह सेफ्टी से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा आप लोग एक वीडियो देखना चाहते हैं तो काफी दिन पहले ही मैंने एक छात्र से मिल करके एक वीडियो बनाया था इसके ऊपर, जो अपने घर के पास ट्रैकमैन की नौकरी छोड़ करके साउथ सेंट्रल railway में गुंडकल डिवीजन में आ गए। क्यों आ गए? क्योंकि उनको एक Pointsman मिल गया जो mutual transfer के लिए तैयार हो गया। तो इस वजह से वह mutual transfer करा करके साउथ इंडिया में आ गए, घर के पास की जॉब को छोड़ करके। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग ने यही जाना कि अगर आप लोग mutual transfer कराना चाहते हैं तो ट्रैकमैन से Pointsman mutual transfer के लिए क्या शर्तें हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।